अमन, भरत और चेतन जो हैं वो पार्टनर हैं और प्रॉफिट लॉस शेयर करते हैं आपस में इक्वली। ठीक है बच्चों, वैसे अगर रेशियो ना दे रखा हो तो इक्वल ही लिया जाता है और यहाँ पर क्वेश्चन में आपको रेशियो गिवन नहीं है तो उनका रेशियो आप इक्वल ले सकते हैं बच्चों। ठीक है बच्चों, चेतन जो है उसने नोटिस दिया कि वो थर्टी सितंबर को रिटायर हो जाएगा, हाँ थर्टी सितंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी टू को, और ये नोटिस उसने दिया सिक्स मंथ्स पहले, that is on thirty first March two thousand twenty two. अब जिस दिन वो रिटायर हुआ उसका कैपिटल बैलेंस था rupees one lakh sixty thousand और करंट अकाउंट का डेबिट बैलेंस था रुपीज फाइव थाउजेंड। आपको पिछले तीन साल के प्रॉफिट्स दे रखे हैं, वो क्यों दे रखे हैं मैं अभी आपको बता दूंगा बच्चों। Forty five thousand, thirty thousand और ट्वेंटी फोर थाउजेंड। ये इसलिए दे रखे हैं क्योंकि जो सी के शेयर ऑफ प्रॉफिट है for the time period he worked in the current accounting year, जो कि ट्वेंटी टू ट्वेंटी थ्री है, इसमें उसने सिक्स मंथ्स काम किया है, वो पिछले तीन साल के एवरेज प्रॉफिट के बेसिस पे निकाला जाएगा। ठीक है बच्चों, और साथ के साथ जो सी के हिस्से की गुडविल निकाली जाएगी वो भी पिछले तीन साल के एवरेज प्रॉफिट के बेसिस पे निकाली जाएगी, लेकिन उनके one and half years purchase की। ठीक है, तो ईयर्स ऑफ परचेज जो लेना है वो वन एंड हाफ ईयर्स लेना होगा। ठीक है बच्चों, गुडविल निकालते समय आप जानते हैं बच्चों ईयर्स ऑफ परचेज निकालना होता है या नॉट निकालना होता है, दिया रख, दे रखा होता है, जिससे आप एवरेज प्रॉफिट को मल्टीप्लाई करते हो और फर्म की गुडविल निकल आती है। ठीक है बच्चों, उसके अलावा ये भी कहा था कि कोई एसेट और लायबिलिटीज का जो भी रिवैल्यूएशन और रीअसेसमेंट किया जाएगा तो उसका गेन या लॉस जो भी होगा वो भी सी को दिया जाएगा। मगर क्वेश्चन में यहाँ पे उन्होंने खुद ही स्पेसिफाई कर रखा है कि रिवैल्यूएशन प्रोसेस में कोई गेन या लॉस नहीं हुआ है। ठीक है बच्चों, आपसे इन्होंने पूछा है कि भाई जो चेतन है यानी सी जो है उसको फाइनली कितना पैसा दिया जाएगा। ठीक है बच्चों, जो ये सब बातें बताई गई हैं उसके अकॉर्डिंग सी को फाइनली यानी चेतन को फाइनली कितना पैसा मिलेगा ये बताइए। तो आइए ढूंढते हैं बच्चों वो पैसा। तो बच्चों इस क्वेश्चन में सी का कैपिटल अकाउंट आपको गिवन है, सी का करंट अकाउंट आपको गिवन है, चाहे वो डेबिट बैलेंस ही क्यों ना हो। बस सी के हिस्से का प्रॉफिट आपको निकालना है, सी के हिस्से की गुडविल आपको निकालनी है और उनकी एंट्रीज बनानी है। बाकी रिवोल्यूशन में प्रॉफिट और लॉस कुछ हुआ नहीं है, कोई एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट और लॉसेज आपको गिवन नहीं है। अब सी का प्रॉफिट निकालना हो चाहे सी के हिस्से गुडविल निकालनी हो, सब में दोनों में आपका एवरेज प्रॉफिट काम आएगा। पिछले तीन साल के प्रॉफिट्स का एवरेज, पिछले तीन साल के प्रॉफिट है forty five thousand, thirty thousand और ट्वेंटी फोर थाउजेंड। तो तीनों को जोड़ लेते हैं, फोर्टी फाइव थाउजेंड, थर्टी थाउजेंड और twenty four thousand, divide by three कर लेते हैं, ये आ जाएगा बच्चों थर्टी थ्री थाउजेंड। अब गुडविल निकालनी हो सी की तो ऐसे निकलेगी बच्चों, Thirty three thousand into three by two, क्योंकि one and half years purchase means three by two, और इंटू सी का हिस्सा जो कि वन बाय थ्री है, ये निकल आएगा सिक्सटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। ठीक है बच्चों, अब सी का जो प्रॉफिट है वो कैसे निकलेगा, जितना उसने काम किया है, तो एवरेज प्रॉफिट तो यही thirty three thousand into C ने जितना महीने काम किया six by twelve into C का हिस्सा जो वन थर्ड है। थर्टी थ्री थाउजेंड का सिक्स बाई ट्वेल्व यानी आधा होता है सिक्सटीन फाइव हंड्रेड, उसका वन थर्ड होता है फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो सी के हिस्से का प्रॉफिट भी आ गया, सी की गुडविल भी आ गई। आइए बच्चों, अब पहले हम सी का करंट अकाउंट बनाएंगे एंड then सी का कैपिटल अकाउंट बनाएंगे। ठीक है बच्चों, क्योंकि क्वेश्चन में कैपिटल अकाउंट और करंट अकाउंट दोनों गिवन है। तो first prepare his current account, और करंट अकाउंट का जो भी फाइनल बैलेंस होगा उसको डाल देंगे हम सी के कैपिटल अकाउंट में, और कैपिटल अकाउंट का जो फाइनल बैलेंस होगा वो डाल देंगे सी के लोन अकाउंट में। सी यहाँ पर चेतन के लिए मैं यूज़ कर रहा हूँ, ध्यान रखिएगा बच्चों। और लोन अकाउंट में इसलिए डालेंगे क्योंकि क्वेश्चन में बता नहीं रखा कि सी को जो पैसा है वो तुरंत पे कर रहे हैं या नहीं, तो हम मानेंगे सारा पैसा उसके लोन में ट्रांसफर कर दिया जाएगा जो लेटर ऑन पे किया जाएगा। तो <clears throat> सी का करंट अकाउंट बनाते हैं बच्चों। सी का जो करंट अकाउंट का ओपनिंग बैलेंस है वो है डेबिट बैलेंस, तो उसको हम जो है डेबिट साइड लिखेंगे टू बैलेंस ब्रॉट डाउन, और ये है फाइव थाउजेंड। सी के हिस्से का जो प्रॉफिट है उसको लिखेगा पी एन एल सस्पेंस अकाउंट के नाम से, क्योंकि प्रॉफिट एस्टिमेटेड बेसिस पे दिया जा रहा है, और ये है पाँच हज़ार पाँच सौ rupees fifty five hundred. C को जो गुडविल दी जाएगी वो ए और बी के गेनिंग रेशियो में दी जाएगी। ए और बी का ओल्ड रेशियो इक्वल है, उनका गेनिंग रेशियो भी इक्वल ही कहलाएगा in the absence of any information. तो by A's capital account, by B's capital account, उसके हिस्से की गुडविल आई थी सिक्सटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, उसको हम लिख सकते हैं eight two five zero, eight two five zero. इतना ही उसको दिया जाना है। रिवोल्यूशन कुछ हुआ नहीं, रिवोल्यूशन का कोई प्रॉफिट लॉस निकला नहीं, कोई एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट या लॉस है नहीं। तो आप देखेंगे तो इसकी ईयरली साइड बड़ी आ रही है, ये है सिक्सटीन फाइव हंड्रेड और ये है फाइव फाइव हंड्रेड, ये है टोटल ट्वेंटी टू थाउजेंड और ये साइड है फिफ्टी फाइव हंड्रेड, केवल फाइव थाउजेंड। तो बैलेंस चला जाएगा सी के कैपिटल अकाउंट में जो कि आएगा सेवनटीन थाउजेंड। इस तरह से बन गया बच्चों सी का करंट अकाउंट। अब बनाते हैं सी का कैपिटल अकाउंट। तो बच्चों जब सी का कैपिटल अकाउंट बनाएंगे तो सी का कैपिटल अकाउंट का जो ओपनिंग बैलेंस है वो है rupees one lakh sixty thousand.
इसको लिखिए by balance brought down one lakh sixty thousand. जो सी के करंट अकाउंट का फाइनल बैलेंस था वो क्रेडिट साइड में आएगा, करंट अकाउंट के डेबिट में तो कैपिटल अकाउंट के क्रेडिट में सेवनटीन थाउजेंड। अब जो फाइनल बैलेंस है वो सी के लोन अकाउंट में ट्रांसफर कर दीजिए, one lakh seventy seven thousand आ जाएगा बच्चों, one lakh seventy seven thousand. और इस तरह से हमारा सी का कैपिटल अकाउंट कंप्लीट हो गया और हमने पता कर लिया सी को फाइनली कितना अमाउंट दिया जाना है on his retirement on first, uh, thirtieth September 2022 in the mid of the year. ठीक है बच्चों, और इस तरह से हमारा ये क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। और ये क्वेश्चन है 59, चैप्टर है retirement of partner, which is chapter number 5 of the book TS Grewal, edition है बुक का 2023।